हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं ऑल गवर्नमेंट जॉब अपडेट। मैं लेकर के आया हूं बहुत बड़ी वैकेंसी न्यूज। इंडियन आर्मी के Dssc कॉलेज में भर्ती आ चुकी है। Dssc भर्ती 2024 एमटीएस दसवीं पास ऑल कैंडिडेट को एक बार फिर से मौका दिया गया है। इन्होंने पहले भी एक भर्ती निकाली थी, बहुत अच्छी वैकेंसी रही, बहुत अच्छे खासे फॉर्म भी भरे गए और एडमिट कार्ड भी लगभग इन्होंने सभी का जारी किया था। Offline From रहेगा, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रहेगा, एक एक करके पूरी डिटेल पे चलूं। उससे पहले यदि आप सभी नए हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। हमारे जितने भी प्लेटफॉर्म है उन सभी को ज्वाइन करके रखो, आपको बहुत पूरी तरह आपकी हेल्प होगी। Offline From आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा और भी बहुत सारी चीजें आपके साथ सहयोग की जाएगी। ठीक है, तो कंटिन्यू हमारे साथ बने रहे। और भी कोई मन में क्वेश्चन क्वेरी है तो बेझिझक कमेंट करना या इंस्टाग्राम पेज पे जुड़ के मुझे मैसेज करो, आपसे बात करके आपकी हेल्प की जाएगी। ठीक है, मैं चलूँ इनके फुल नोटिफिकेशन पे। मैं आ चुका हूं इनके फुल नोटिफिकेशन पे। ऊपर ऊपर लिख रखा है रक्षा सेवा स्टाफ कॉलेज, इसका Offline From और पूर्णतः विज्ञप्ति आपको हमारे telegram channel में शेयर कर दी जाएगी। आप जरूर जाके एक बार रीड भी करना और फॉर्म इसका अवश्य फॉर्म भरना। भारत सरकार रक्षा मंत्रालय रक्षा सेवा स्टाफ कॉलेज विलिंगडन में ये भर्ती आ रखी है। मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर ये भर्ती है। इसकी लास्ट डेट क्या रहेगी, एज क्राइटेरिया क्या रहेगी, ओनली फॉर योग्यता देखे तो दसवीं पास इसमें पुरुष और महिला दोनों फॉर्म भर सकते हैं। Offline From रहेगी, निःशुल्क भर्ती, एक रुपये भी आपको खर्च नहीं करना होगा। ठीक है, आगे मैं चलूं, इनकी जो पेमेंट है देखो तो अठारह हजार से छप्पन हजार नौ सौ तक पेमेंट जाएगी। दसवीं पास भर्ती है, मल्टीटास्किंग स्टाफ निःशुल्क भर्ती है। आयु की गणना अंतिम तिथि के अनुसार की जाएगी। अंतिम तिथि की मैं बात भी कर लूंगा। या देखो एड्रेस दे रखा है, the commanded defence service staff college Wellington Nilgiris चौसठ बत्तीस इकतीस तमिलनाडु के पते पे आपको इसका भेजना होगा। पंजीकृत डाक से, स्पीड पोस्ट है, ये साधारण डाक से आपके जिस जैसा आपको सही लग रहा है उसे भेजे, लेकिन मेरी जो मानना है उसे स्पीड पोस्ट ही आपको ये पोस्ट करना होगा। सभी शैक्षिक एवं व्यावसायिक योग्यता के प्रमाण पत्र आपको देने होंगे। जन्मतिथि हेतु दसवीं पास का या अन्य प्रमाण पत्र आपको देना होगा। जाति प्रमाण पत्र यदि आरक्षित वर्ग से संबंधित हो वो जाति प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। अनुभव प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि यदि पद संबंधी अनुभव हो तो आपको जरूर देना है। आधार कार्ड की प्रतिलिपि देनी है। एक स्वयं का पता लिखा छियालीस रुपए का टिकट लगा लिफाफा आपको जरूर साथ में डालना है। दिव्यांग में भूतपूर्व सैनिक होने पर संबंधित प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि आपको लगानी है। अनापत्ति प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि यदि आप कहीं सेवारत हो तो वो भी आपको जरूर। डॉक्यूमेंट की मैंने क्लियरली बात कर ली है। इसके बाद में मैं बात करूं तो आवेदन वाले लिफाफे पे ऊपरी ऊपर आपको लिखना होगा application for the post of multitasking staff for training category U R S C S T O B C सभी कैटेगरी में ये भर्ती आ रखी है। आवेदन के सभी कॉलम स्पष्ट में अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में भरे जाएंगे। आवेदन के सभी कॉलम उचित प्रकार से स्पष्ट अक्षरों में भरे जाएंगे। ठीक है, आवेदक से संबंधित उनमें लागू नहीं है एनए लिखना है आपको। यदि कोई कॉलम खाली छोड़ना है आपके लिए लागू नहीं है तो उसमें एनए लिखना है। उपरोक्त पदों के लिए U R S C S T O B C वर्ग में आवेदन न करें।
आवेदन करें, ठीक है। इनके अलावा कोई यदि आपकी कैटेगरी है तो आवेदन न करें, जैसे ईडब्ल्यूएस है तो आप जनरल में आवेदन कर सकते हो, या और कोई कैटेगरी है तो आप सभी जनरल में आवेदन कर सकते हो, ठीक। इस निर्देश को अपने पास रखना है, आवेदन के साथ संलग्न नहीं करना है। और लिखित परीक्षा में सामान्य बुद्धिमत्ता व तर्क शक्ति सकारात्मक अभियोग्यता, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य सचेतता विषय से वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। लिखित परीक्षा तथा कौशल परीक्षा में अपने जोखिम व खर्चे पर शामिल आपको होना होगा, ठीक है। इससे भी अधिक यदि जानकारी चाहनी है आपको तो 9 मार्च का रोजगार समाचार देखना होगा, लेकिन मैंने आपको पूरी डिटेल में जानकारी बता दी है, कोई समाचार पत्र देखने की जरूरत नहीं रहेगी। पद की बात कर लूँ तो छह पद है। छह पद आप कम देख के ऐसा मत सोचना कि इस वैकेंसी में भर्ती में फॉर्म पद कम है। यदि पद कम है तो फॉर्म भी कम भरे जाएंगे। पद का नाम है मल्टीटास्किंग स्टाफ। एज देखे तो अठारह से पच्चीस, आपकी एज यदि अठारह से लेके पच्चीस तक हो रही है, ओबीसी एस सी एस टी को छूट भी दे रखी है, वो छूट आपके हो रही है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। अट्ठारह हज़ार से छप्पन हज़ार सैलरी रहेगी, टेंथ पास इसमें भर्ती आ रखी है। इसका Offline From और ओरिजिनल जो इनकी विज्ञप्ति और Offline From और इनकी जो विज्ञप्ति आपको कहाँ मिलेगी तो हमारे telegram channel का लिंक दे रखा है नीचे, आप जरूर जाके ज्वाइन करें। सभी को वो फॉर्म और ये जो इनकी ऑफलाइन विज्ञप्ति है वो आपको मिल जाएगी। बेझिझक आप फॉर्म भरना, मैंने जो नियम का कायदे बताए वो पूरे पूरे करना, हंड्रेड परसेंट आपका एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है। तीस मार्च दो हज़ार चौबीस इनकी लास्ट डेट रहेगी। तीस मार्च दो हज़ार चौबीस, जल्दी से जल्दी इनका फॉर्म भरो। आज दस मार्च हो चुकी है, वीडियो भी जल्द आएगा। सभी ऑफलाइन भर्ती है, जल्दी जाके फॉर्म भरना, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन है, ठीक है। मैंने जो भी जानकारी दी I hope आपको सब सबको समझ में आई होगी। और भी कोई मन में क्वेश्चन क्वेरी है तो बेझिझक कमेंट करना, आपकी पूरी तरह हेल्प की जाएगी, ठीक है। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।